नमस्कार, सबसे पहले तो आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज की वीडियो में हमने अपने Windows 11 के लुक को Windows 10 का जैसा बनाने की कोशिश करी है। जैसे कि आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि ये कंप्यूटर अभी Windows 11 पे है, लेकिन इसके मैंने कुछ चीज़ें जो हैं Windows 10 के जैसे कर दी हैं। सबसे पहली चीज़ क्या करी है कि इसका जो Right Click है वो देखिए आपके Windows 10 के जैसा हो गया है। पहले आपके Windows 11 में ट्रांसपेरेंट जैसा कुछ आता था ना, मैं दिखाई देता हूँ आपको। ये देखिए, ये Windows 11 है, इसमें Right Click किया तो देखिए किस तरीके के फंक्शन आए हैं, और यहाँ पे देखिए मैं Right Click कर रहा हूँ तो किस तरीके के फंक्शन आ रहे हैं, बिल्कुल आपके Windows 10 के जैसे हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पे मैंने जो बदलाव करी है वो आपके फाइल मैनेजर में है। यहाँ पे आप देखते हैं तो Windows 11 में जो नए नए फंक्शन आए थे, यहाँ पे कुछ दिख रहे थे कॉपी पेस्ट वाले, वो सब हटा दिए हैं और उनकी जगह पे ये वाले फंक्शन आ गए हैं। जैसे कि मैं आपको एक बार फिर से Windows 11 के साथ कंपेयर करके दिखाना चाहूँगा। ये देखिए Windows 11 में ये सब नए नए फंक्शन आए थे, तो इनको मैंने यहाँ से हटा दिया है। और इसके अलावा एक चीज़ और करी है, आपका ये टास्क बार पूरी तरीके से बदल दिया है। Windows 11 के ऐप्स यहाँ पे बीच में होते थे ना, जैसे कि ये रहे, तो बीच से मैंने हटा के जो है उनको कोने में कर दिए हैं। काफ़ी लोग इसे कोने में ही कर रहे हैं, कोने में थोड़ा ठीक भी लगता है। और यहाँ पे जैसे कि वो विजिट का ऑप्शन लगा हुआ था जिसमें आपको मौसम वगैरह और तमाम सारी चीज़ों के बारे में जानकारी मिलती थी, वो सब भी मैंने हटा दिया है, इसको भी हटा दिया है, इसका कुछ खास इस्तेमाल नहीं हो रहा है अभी। तो ऐसी कुछ चीज़ें करी हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं। कंप्यूटर से रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्टेड चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करिएगा। तो अभी हमने सब चीज़ों को बिल्कुल पहले जैसा कर दिया है। शुरुआत आपके फाइल मैनेजर से करते हैं, इसी को Windows 10 वाला लुक देंगे। तो इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, स्टार्ट बटन पे आ जाइएगा, यहाँ पे सी एम डी लिखना कमांड प्रोमोट दिखेगा, इसके ऊपर Right Click करके run as a administrator select कर लेना, यस कर देंगे, ठीक है। अब ये आपकी कमांड प्रोमोट ओपन हो गई है, इसमें कुछ कमांड्स टाइप करनी है। क्या टाइप करनी है आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगा उसके लिए। डिस्क्रिप्शन में देखिएगा मैंने ये कोड लिखा हुआ है, आर ई जी से शुरू करिएगा और जहाँ पे वी ख़त्म हो रहा है यहाँ तक सेलेक्ट करने के बाद इसको कॉपी कर लेना और अपने टास्क मतलब वही अपने कमांड प्रोमोट पे आ जाना। जैसे ही अब यहाँ पे आप Right Click करेंगे, आपने जो कमांड कॉपी करी थी वो यहाँ पे पेस्ट हो जाएगी। मेरी अभी कॉपी नहीं हुई थी तो मैं एक बार दोबारा से इसे कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए जैसे ही Right Click किया वो पेस्ट हो गई है। उसके बाद अब एंटर करिए, एंटर करते ही आपको सक्सेसफुली का मैसेज दिखेगा, मतलब हमारा काम हो गया है। लेकिन अभी आप फाइल मैनेजर ओपन करके देखेंगे तो ये बिल्कुल पहले जैसा ही दिख रहा होगा। वो इसलिए दिख रहा है क्योंकि आपको इसके लिए कंप्यूटर को बंद करके दोबारा चालू करना पड़ेगा। बंद करके दोबारा चालू नहीं करना चाहते हैं तो इसके लिए एक शॉर्टकट और है, आप अपना टास्क मैनेजर ओपन करिए, ठीक है। हम जो है ये फाइल मैनेजर को ही बंद करके दोबारा चालू कर लेंगे। यहाँ पे आप जो है मोड डिटेल पे आप क्लिक करिए, ठीक है। और इस प्रोग्राम की लिस्ट में देखेंगे आपको जो है टॉप फाइल मैनेजर दिख जाएगा, ये रहा विंडोज़ एक्सप्लोरर, ठीक है। इसके ऊपर Right Click करिए रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे ये आप अब इसको रीस्टार्ट करेंगे, आपका ये एक बार स्क्रीन वगैरह झपक जाएगी। यहाँ पे देखिए अब आपका ये बिल्कुल पहले जैसा हो गया है। यहाँ पे कुछ जो फंक्शन वगैरह थे वो गायब हो गए। अब अगर आपको लगे कि नहीं भैया पहले वाला ही सही था, तो इसके लिए कुछ नहीं, सिंपल है, डिस्क्रिप्शन में आइएगा। इसको हटाने के लिए मैंने ये रिमूव वाला कोड लिखा हुआ है, इसको कॉपी करके, ठीक है, वही दोबारा से अपने कमांड प्रोमोट में आ जाना है। एक बार फिर से इसे Right Click करेंगे, जैसे ही वो पेस्ट हो जाएगा उसके बाद फिर से एंटर करेंगे, सक्सेसफुली का मैसेज आएगा। और फाइल मैनेजर को एक बार बंद करके दोबारा चालू करवा लेना है। उसके लिए आप टास्क मैनेजर का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल सेम वही प्रोसेस है। चलिए अभी हम इसे छोड़ते हैं। अब हम अगला स्टेप क्या करने वाले हैं कि आपका ये जो Right Click का ऑप्शन है इसको पहले जैसा कर देते हैं। ये अभी ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसपेरेंट भी हट जाएगा और हमारे Right Click करने पे कुछ फंक्शन नहीं आते हैं, तो उनको लाने के लिए हमें सो मोर पे क्लिक करना पड़ता है, तब ये पहले जैसा आता है। इसको हम जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं आपके फाइल मैनेजर के अंदर भी आता हूँ, तो यहाँ पे भी Right Click करते हैं तो वही हाल यहाँ पे भी है, पूरे फंक्शन नहीं आ रहे हैं। तो इसको पहले जैसा करने के लिए आप फिर से एक बार डिस्क्रिप्शन में आ जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में आने से पहले आपको कमांड प्रोमोट ओपन कर लेना है, ठीक है। वही दोबारा से Right Click करेंगे, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर वाले मोड में ओपन कर लेना है। अब आ जाइए कमांड प्रोमोट, वो कुछ कमांड टाइप करने के लिए। तो डिस्क्रिप्शन में देखेंगे ये कंटेंट मेनू के नाम से जो है मैंने ये लिखा हुआ है। आर ई जी से शुरू करिए और ऐप जहाँ पे ख़त्म हो रहा है यहाँ तक सेलेक्ट करके कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप जैसे ही Right Click करेंगे आपका कोड पेस्ट हो जाएगा। हो नहीं रहा अभी, चलिए मैं यहाँ से एक बार फिर से इसे कॉपी करके एंटर करता हूँ। अभी देखिए सक्सेसफुली का मैसेज आ गया, मतलब एक बार काम हमारा फिर से हो गया है, लेकिन वो आपको दिख नहीं रहा होगा। इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, फिर से एक बार अपना टास्क मैनेजर ओपन करना पड़ेगा और यहाँ पे फिर से एक बार फाइल मैनेजर को ढूंढ लीजिए कहाँ दिख रहा है, थोड़ा नीचे की लिस्ट में दिख रहा होगा, ये रहा, ये रहा, ठीक है। इसको रीस्टार्ट करिए, जैसे ही आप रीस्टार्ट करेंगे दोबारा से Right Click करके देखिए, अब आपका वो ट्रांसपेरेंट वाला नहीं आ रहा है, बिल्कुल जैसा पहले था वैसे ही आ रहा है। भले ही आप कहीं पे भी क्लिक करके देखें पहले वाला ही आएगा। और फिर से बताना चाहूँगा, अगर आप इसे पहले जैसा करना चाहते हैं तो उसके लिए फिर से आइएगा अपने डिस्क्रिप्शन में, यहाँ पे इसको हटाने वाला कोड एक बार फिर से आप कॉपी कर लीजिएगा और सेम वही प्रोसेस करना है जो आपने अभी यहाँ पे किया। Right Click करेंगे ये कोड आ जाएगा, एंटर करेंगे सक्सेसफुली आएगा और फाइल मैनेजर को एक बार बंद करके दोबारा चालू कर लेना है। तो अभी तक हमारी दो चीज़ें Windows 10 के जैसी हो गई हैं, पहला आपका फाइल मैनेजर, दूसरा ये आपका Right Click, ठीक है। अब ये जो टास्क बार में ऐप दिख रहे हैं इनको कोने में कर देते हैं और कुछ यहाँ पे फर्जी चीज़ें हैं उन्हें हटा देते हैं। इसके लिए आप क्या करिएगा, अपने टास्क मैनेजर के ऊपर Right Click करना, टास्क बार सेटिंग दिखेगा, इसके अंदर आ जाना। यहाँ पे चैट का जो ऑप्शन दिख रहा है सबसे नीचे वाला, इसको हटा देंगे। अगर यूज नहीं करते हैं तो बिल्कुल हटा ही दीजिए, यहाँ से जगह खाली हो जाएगी, थोड़ा साफ सुथरा लगेगा। और उसके बाद ये विजिट दिखेगा, इसका भी अगर इस्तेमाल नहीं करते हैं तो मैं कहूँगा इसे भी हटा दीजिए, और भी थोड़ा क्लीन और अच्छा लुक दिखेगा। उसके बाद ये टास्क व्यू ये जो है जिसको क्लिक करने से ये तमाम सारे ऐप दिखते हैं कि आपके कंप्यूटर में क्या-क्या खुला है। इसका इस्तेमाल करने के लिए ज़्यादातर लोग विंडोज़ प्लस टैब का इस्तेमाल करते हैं, उस वाले बटन से भी दिख जाता है। आप नहीं इस्तेमाल करते तो हटा दीजिएगा, नहीं तो रहने दें, कोई दिक्कत नहीं है। सर्च वाला भी ऑप्शन आपको नहीं चाहिए, नहीं चाहिए होता है ज़्यादातर। जैसे आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे और कुछ सर्च करेंगे तो आपका ये ऑटोमेटिक सर्च वाला ही ओपन हो जाएगा। ये फर्जी में इन लोगों ने ऐसा दे रखा है, आप देख लीजिएगा, अगर अच्छा लगता है तो ठीक है, नहीं तो हटा देना, ठीक है। इसके बाद एक काम और करना है, ये अभी बीच बीच में है, इन सबको किनारे करना है। किनारे करने के लिए नीचे आइए, यहाँ पे टास्क बार बिहेवियर तो जो दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करिए, अलाइनमेंट दिख रहा है, ये अभी सेंटर सेलेक्ट है, इसे लेफ्ट कर दीजिए, ठीक है। देखिए अब जो है कोने में खिसक गया है, तो थोड़ा अब लग रहा है कि हाँ कुछ चीज़ है। इसके बाद आप चाहें तो एक काम और कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि टास्क बार का साइज़ और टास्क बार के ये जो आइकन है ये थोड़े बड़े हैं तो छोटा किया जा सकता है। इसके लिए स्टार्ट बटन पे आइए, यहाँ पे लिखिए R E G registry editor जो दिख रहा है, इसे Right Click करके run as a administrator mode में ओपन कर लेना है, ठीक है। कंप्यूटर दिख रहा होगा ऊपर, आपको कुछ फोल्डरों के अंदर जाना है, तो थोड़ा इसमें तिगड़म है, उसके उससे बचने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में ये कोड लिख दिया है। इसे ये डंडे से शुरू कीजिएगा और यहाँ एडवांस तक सिलेक्ट करके Right Click करके आप कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ये जो कंप्यूटर दिख रहा है यहाँ पे Right Click करके पेस्ट कर देना, आपका ये एड्रेस आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद एंटर जैसे ही करेंगे ये एडवांस वाला फोल्डर ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक नई वैल्यू बनानी है टास्क बार की साइज कंट्रोल करने के लिए, जिसके लिए Right Click करिए खाली जगह पे और Right Click करके जो है मतलब जो है यहाँ पे डी वार्ड बत्तीस बिट वैल्यू सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद ये नाम डालने के लिए पूछेगा तो नाम में आपने क्या डालना है, टास्क बार और एस आई, ठीक है। टास्क बार का साइज कंट्रोल करने के लिए हम ये काम कर रहे हैं। उसके बाद एंटर करना है, एक बार फिर से एंटर करना है, ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे वैल्यू डाटा जीरो है, तो आपको बता दूं यहाँ पे तीन साइज है हमारे पास। जीरो बिल्कुल मतलब जो है छोटा साइज हो जाएगा, एक नंबर डालोगे तो आपका ये जो साइज अभी का हो रखा है वो हो जाएगा, और दो नंबर डालोगे तो वो और भी बड़ा हो जाएगा, यहाँ तक पूरा आपका टास्क बार आएगा। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पे अभी जीरो सेलेक्ट है तो जीरो ही रहने देंगे, ओके कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको क्लोज करिएगा। एक प्रोसेस हमें करनी और पड़ेगी, टास्क मैनेजर ओपन करिए, ये अपने फाइल मैनेजर को बंद करके दोबारा चालू करना पड़ेगा। आप चाहें तो कंप्यूटर को भी बंद करके चालू कर सकते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादा समय लगेगा। शॉर्टकट वाला काम करते हैं, टास्क बार को ये बंद करके चालू किया, ये देख सकते हैं आपका टास्क बार के आइकन और टास्क बार का साइज बिल्कुल छोटा हो गया है। लेकिन इसमें हो सकता है आपके कंप्यूटर में एक दिक्कत और आए, और ऐसा भी हो सकता है कि किसी के कंप्यूटर में ना आए कि ये देखिए जो है मेरा टाइम और डेट जो है यहाँ पे ढक गया है और कुछ आइकन ऊपर नीचे हो गए हैं।
अगर नहीं आ रही है तो आप चला सकते हैं, आ रही है तो इसको बिल्कुल पहले जैसा कर देना। पहले जैसा करने के लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से अपना रजिस्ट्री एडिटर ओपन करिएगा, ठीक है, और सेम वही फोल्डर में आ जाना, यहाँ पे नीचे करना टास्क बार एस आई जो हमने बनाया था वो दिख रहा होगा, ऐसा लग रहा है कि पुलिस वाला ऐसा ही है। तो ठीक है, अभी हम इसको वन कर देते हैं, पहले जैसा हो जाएगा। चलिए ठीक है, वन कर दिया है। एक बार फिर से हमें जो है फाइल मैनेजर को बंद करके दोबारा चालू करना पड़ेगा। कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा, इस बार सबसे ऊपर ही चला गया है। रीस्टार्ट किया तो ये देखिए जो है पहले जैसा हो गया है। बाकी अब रही बात आपके वॉलपेपर की, तो डिस्क्रिप्शन में देखिए मैंने Windows 10 का जेन्युइन वॉलपेपर डाला हुआ है। तो ये गूगल ड्राइव का लिंक है, यहाँ पे आने के बाद ये डाउनलोड का बटन दिखेगा, इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका ये वॉलपेपर डाउनलोड हो जाएगा। और डाउनलोड होने के बाद इसे ओपन कर लीजिएगा, फाइल मैनेजर में भी जाके ओपन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पहुँच गए, ये रहा हमारा वॉलपेपर। इसके ऊपर अब Right Click करिए, सेट एज ए में आके जो है बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद ये आपके बैकग्राउंड में लग जाएगा। अब लग रहा है कि थोड़ा कंप्यूटर कंप्यूटर है। अब कुछ काम आप चाहें तो और भी कर सकते हैं, जैसे कि ये स्टार्ट मेनू है, इसको Windows 10 का जैसा बना सकते हैं। लेकिन फिर इतने और भी ज़्यादा काम के लिए आपको किसी ना किसी software की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि एक ये software है स्टार्ट 11 करके, इससे जो है अपने आप स्टार्ट मेनू को कुछ इस तरीके से भी डिज़ाइन दे सकते हैं। और भी तमाम सारे अलग अलग डिज़ाइन हैं, इस तरीके का भी डिज़ाइन डाल सकते हैं। लेकिन फिर से कह रहा हूँ, इन सब काम के लिए आपके कंप्यूटर में एक software चलता रहेगा हमेशा, और उस software की वजह से अगर आपका कंप्यूटर पुराने या कमज़ोर हार्डवेयर वाला है तो कहीं ना कहीं स्लो हो जाएगा। तो अभी तक मैंने जो आपको सेटिंग वगैरह बताई वो जो है विंडोज़ की खुद की थी, उनसे कंप्यूटर पे या विंडोज़ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बिल्कुल वो वैसे का वैसे ही चलता रहेगा। लेकिन ये थर्ड पार्टी software का इस्तेमाल करना पड़ेगा इसमें, तो इसलिए मैं इनके बारे में नहीं बता रहा हूँ। हालांकि थोड़ी बहुत हिंट दे दी है आपको, आप चाहें तो कर सकते हैं। और एक काम और कर सकते हैं कि आप अपने कंप्यूटर के आइकन भी चेंज कर सकते हैं, और ये जो कर्व वाला इफेक्ट है इस, ये अगर अच्छा नहीं लग रहा है आपको तो इसे भी बंद कर सकते हैं, और भी तमाम सारी चीज़ कर सकते हैं। लेकिन फिर इतने और भी ज़्यादा काम के लिए कुछ ऐसे ऐसे software का इस्तेमाल करना पड़ेगा जिनको बनाने वाली कंपनी का कोई अता पता नहीं है, क्या पता भैया वो वायरस ही हो, अजीब अजीब चीज़ें, अजीब अजीब software हैं, तो इसलिए मैं उनके बारे में नहीं बता रहा हूँ। आप चाहें तो वो भी कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इतना ही रहने दें, काफ़ी है, अच्छा है। और इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त भी चाहता हूँ। कैसा लगा ये वीडियो, कोई विचार वगैरह हो तो वो आप कमेंट्स में बता सकते हैं, और लाइक सब्सक्राइब ना किया हो तो वो ज़रूर कर लीजिएगा। चलता हूँ, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।